दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल b.Ed Exam पे। और दोस्तों जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था, वादा किया था कि हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ भी आपके साथ डिस्कशन करें, तो आज बात करेंगे हम लोग b.ed 4th semester के LAC यानी कि LANGUAGE ACROSS THE CURRICULUM से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये वो क्वेश्चन है जो कि LANGUAGE ACROSS THE CURRICULUM के, अ, जब भी एग्जाम्स होती हैं तो वहाँ पे आपके 2 अंक के प्रश्नों में आते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताऊं कि अगर आप 2 अंक के प्रश्नों को भी अच्छे तरीके से तैयार कर लेते हैं तो इससे आप जो है अपने 8 अंक के प्रश्नों को और साथ ही साथ अपने जो 15 अंक के प्रश्न भी आते हैं, जो कि इस बार पाठ्यक्रम थोड़ा सा बदल दिया गया है, आपकी परीक्षाएं 1.5 घंटे की होंगी, वहाँ पर भी आप जो है अपने प्रश्नों को अच्छे से लिख सकते हैं। तो आपको अपना आधार पहले मजबूत करना है। आपको हर एक पॉइंट के ऊपर सिलेबस में जो भी आपका टॉपिक दिया हुआ है उसके हर एक टॉपिक के बारे में थोड़ी-थोड़ी जानकारी इकट्ठी करनी है। उसके बाद previous year papers को सॉल्व करना है। उसके बाद आप देखेंगे कि अगर आपने मात्र, अ, 8 नंबर के प्रश्नों के हिसाब से भी तैयारी कर ली है, अगर आपने हर एक टॉपिक को पढ़ लिया है, तो आपके जो 15 नंबर के क्वेश्चन होते हैं यानी कि 500 शब्दों के क्वेश्चन, दोस्तों मैं बिल्कुल आपको एकदम प्रैक्टिकल और सही बात बता रहा हूं कि आप आराम से लिख सकते हैं। समस्या क्या होती है कि हम लोग अब बिना पढ़े हुए या इधर उधर से कुछ भी पढ़ के चले जाते हैं, तो वहाँ पे हमारे पास में कोई, अ, एक नॉलेज जो होता है वो सही तरीके से नहीं होता, तो इसलिए परीक्षा में वो सारी चीज़ें हम धीरे-धीरे भूल जाते हैं। तो आप एक सिस्टमेटिक तरीके से पढ़िए, अभी भी समय काफ़ी है, हम चीज़ों को पढ़ सकते हैं और सिलेबस इतना ज़्यादा नहीं है। और ख़ासतौर पर 4th semester में आपको बताऊं साथियों कि सिलेबस ईजी है, चाहे अगर आपका जब भी फॉर्म भरा जाएगा, मुझे पता नहीं अब कब आएगा क्योंकि वो वेबसाइट पे अभी तक अपडेट नहीं हुआ, लेकिन जब भी भरा जाएगा मैं आपको बताता हूँ सिलेबस ईजी है। आप LANGUAGE ACROSS THE CURRICULUM के साथ में इन्वायरमेंटल और हेल्थ एजुकेशन जैसे ईजी सब्जेक्ट्स को ले सकते हैं, क्योंकि इसमें आधे से ज़्यादा चीज़ें तो आपको पहले से पता है। तो आप कॉम्बिनेशन कुछ इस तरह का लें जो आपको कम मेहनत में अच्छे अंक लाने में मदद करे, क्योंकि बीएड में जितने अच्छे अंक और ख़ासतौर पे 4th semester में अगर आप जितने अच्छे अंक लेकर आएंगे उससे आपके बीएड का ओवरऑल स्कोर जो इम्प्रूव होगा। और अभी बहुत जल्द अगर आपकी जो बीएड की परीक्षाएं संचालित हो जाती हैं, उसके बाद सी टेट और ई पी टेट जैसी परीक्षाएं आती हैं, उसको पास करने के बाद जब आप किसी भी एग्ज़ाम के लिए क्वालिफाई करते हैं तो वहाँ पे आपका बीएड का स्कोर बहुत मायने रखता है, उसका बहुत ज़्यादा, अ, वेटेज होता है। तो आप बीएड के स्कोर को इम्प्रूव करने का पूरा प्रयास करें। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है दोस्तों कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या पहली बार चैनल पे आ रहे हैं या फिर आप वीडियोस को देख के भाग जाते हैं, चले जाते हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों कि प्लीज़ भाई को थोड़ा सपोर्ट करें। वीडियोस अगर अच्छी लगती हो तो एक लाइक कर दिया करें और थोड़ा सा शेयर भी कर दें ताकि थोड़े दूसरे लोग भी देख लें।
और फिर इसको स्टार्ट करते हैं। बहुत ज़्यादा बोल दिया मैंने आपके लिए। चलिए देखते हैं, पहला प्रश्न ले लेते हैं। और इन क्वेश्चंस को देखिए दोस्तों, आप, मैं आपको बताता हूँ, आप सिर्फ इतने क्वेश्चन भी कर लेंगे, आपको इनके अलावा कुछ भी अलग से क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इन क्वेश्चन को मैंने बड़ी मेहनत से और सोच समझ के चुना है। आपको लगेंगे ये तो सारे रिपीटेड क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर के पेपर्स में भी दिख जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, दिख जाएंगे, लेकिन इन क्वेश्चन को चुना मैंने इस तरह से है कि इन इतने ही क्वेश्चन को तैयार करके आपके दो अंक के और आठ अंक के प्रश्न आराम से तैयार हो जाते हैं। और एक बार जब आप दो और अंक आठ अंक के अंकों के प्रश्नों को अगर तैयार कर लेते हैं दोस्तों, आपको पाँच अंक पंद्रह अंक के जो प्रश्न है, यानी कि पंद्रह नंबर का जो प्रश्न होता है, उसको बिल्कुल भी अलग से तैयार करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं। पहला प्रश्न है डिफाइन सोशल रिलेशन, यानी कि सामाजिक संबंधों को परिभाषित करिए। सोशल रिलेशन क्या है। क्वेश्चन नंबर टू है कॉन्सेप्ट ऑफ थिंकिंग, चिंतन का संप्रत्यय। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन, what is everyday concept of learner, मतलब कि शिक्षार्थी के दिन प्रतिदिन के संप्रत्यय से आप क्या समझते हैं। एवरीडे कॉन्सेप्ट का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों सिर्फ इसमें परिभाषा लिखिएगा कि जैसे कि हम कुछ भी जो चीज़ें आसपास में सीखते हैं उससे हम एक नया कॉन्सेप्ट बनाते हैं, तो हर दिन कुछ ना कुछ कॉन्सेप्ट बनाते हैं, उस कॉन्सेप्ट में अगले दिन कुछ बदलाव होता है, तो ये होता है एवरीडे कॉन्सेप्ट। बाकी आप इसको सही तरीके से अपनी किताबों के माध्यम से इसको सही परिभाषा पढ़ लें, मैंने आपको बस एक आइडिया दे, एक हिंट दिया है। प्रश्न संख्या चार है मीनिंग ऑफ पेडागॉगी, शिक्षण शास्त्र का अर्थ। प्रश्न संख्या पाँच है, देख लेते हैं, meaning of non threatening learning of the environment, यानी कि धमकी रहित अधिगम वातावरण का क्या अर्थ। अब दोस्तों धमकी रहित का मतलब यहाँ पे धमकी नहीं होता है, इसका मतलब होता है कि एक ऐसा वातावरण जहाँ बच्चे बिना डर के पढ़ लिख सकते हैं, बिना डर के अपने प्रश्न पूछ सकते हैं, दोस्तों के साथ रह सकते हैं, वहाँ कोई भेदभाव नहीं है, कोई लड़ाई नहीं है, किसी प्रकार का बच्चों में डर नहीं होता। एक ऐसा वातावरण जो शिक्षा के लिए सबसे उपयुक्त हो, जहाँ बच्चों के अंदर बौद्धिक और शारीरिक क्षमता का विकास होने की आ, सारी जो सुविधाएं होती है, जो सारी अवस्थाएं होती हैं, वो उपलब्ध हो, वो होता है तो आपका धमकी रहित या non threatening learning of the environment, तो वो आपका होगा। प्रश्न संख्या छः है टाइप्स ऑफ नॉलेज, ज्ञान के प्रकार। तो नॉलेज किस प्रकार की होती है भाई? नॉलेज अब अलग अलग टाइप के, फॉर्मल, इनफॉर्मल, एब्स्ट्रैक्ट, कॉन्क्रीट, वो आप लिख दीजिए यहाँ पे। डिफाइन आईसीटी, आईसीटी को परिभाषित परिभाषित कीजिए। तो भाई इसको लिख देंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, सूचना को एक जगह से दूसरी जगह प्रसारित करने के लिए जो प्रौद्योगिकी का यूज़ होता है वो आईसीटी कहलाता है। तो आप इसके डेफिनेशन को लिखिएगा यहाँ पे, मेरे जैसा ही मत लिख दीजिएगा, मैंने आपको एक हिंट दिया है। मीनिंग ऑफ लर्निंग प्रोसेस, अधिगम प्रक्रिया का अर्थ। प्रश्न संख्या नौ है रेलिवेंस ऑफ टेक्स्ट बुक, पाठ्य पुस्तकों की प्रासंगिकता। प्रश्न संख्या दस है मीनिंग ऑफ कम्युनिकेशन, संप्रेषण का अर्थ। प्रश्नों में ध्यान देंगे, ये सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं कि पाठ्य पुस्तकों का अर्थ क्या है, तो उसको आप सही तरीके से यहाँ पे आप जैसा क्वेश्चन आ रहा है, जितने अंक का आ रहा है उसके हिसाब से उत्तर दें। ज़्यादा नहीं कि आपको आता है किसी टॉपिक के बारे में तो बहुत सारा लिख दें। ऐसी गलतियां मैंने अपने समय में की है, मैं नहीं चाहता आप करें। जितना पूछा जाता है उतना लिखें और हाईलाइट करें, जहाँ ज़रूरत हो पॉइंट्स में लिखें। दोस्तों मैं आपको एक बात बार बार जोर देता हूँ कि अपने उत्तर को लिखते वक्त पॉइंट्स का इस्तेमाल करें, हाईलाइटर का यूज़ करें, अंडरलाइन तो कम से कम करें। दूसरे कलर का, अगर ब्लू पेन से लिख रहे हैं तो ब्लैक पेन से अंडरलाइन कर दें, अगर अगर ब्लैक से लिख रहे हैं तो आप ब्लू या रेड का मार्कर का इस्तेमाल कर सकते हैं, स्केच पेन का इस्तेमाल, हाईलाइट जरूर करें, पॉइंट्स में लिखने का प्रयास करें। जब पॉइंट्स लिखें टिक मार्क वाला बुलेट पॉइंट बनाएं, इस तरह का कुछ करें आप, आपके उत्तर अलग से दिखने चाहिए। प्रश्न संख्या ग्यारह है, what is the knowledge, what is knowledge and how it is differ differ from other information. ज्ञान क्या है और यह अन्य सूचनाओं से कैसे भिन्न है, बिल्कुल बताना है आपको। देखिए सूचनाएं क्या होती हैं, कोई इन्फॉर्मेशन होता है, जैसे कि आज बारिश हो रही है या आज हवा चल रही है, ये सूचना है। अब आज बारिश हो रही है, अगर इस सूचना को हम अपने पुराने जानकारी से जोड़ के देखें कि अगर पिछले तीन दिनों से भी बारिश हो रही थी और अगर आज भी बारिश हुई है, तीन दिनों से मिलाकर आज की बारिश, चार दिनों की बारिश से हमें क्या ज्ञान मिला कि आज इतनी बारिश हो चुकी है कि आज बाढ़ आ सकता है। तो ये क्या था, पुराने ज्ञान को वर्तमान ज्ञान से जोड़कर जब हम लोग देखते हैं या अपने अनुभव से जोड़कर जब देखते हैं तो ये हमारा ज्ञान होता है। तो सूचना और ज्ञान में यही अंतर होता है कि सूचना के आधार पर हम निर्णय ले सकते हैं अगर उसको सही तरीके से प्रोसेस करें। अपने आप में सूचना का कोई महत्व नहीं होता अगर हम उसे किसी संदर्भ में ना देखें तो। How does information become knowledge, give an example. मतलब कि इंफॉर्मेशन यानी सूचना, जैसा कि मैंने अभी उदाहरण दिया, वो नॉलेज कैसे बन जाता है, ज्ञान कैसे बन जाता है। जैसे मैंने ऊपर उदाहरण दिया, ऐसा ही आपको एक उदाहरण लिखना है कि जानकारी ज्ञान कैसे बन जाती है, एक उदाहरण देके आपको समझाना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, what do you mean by data, information and knowledge. Data, सूचना और ज्ञान से आप क्या समझते हैं? मतलब कि डेटा क्या है, डेटा की परिभाषा देना कि भाई डेटा कोई भी रॉ इन्फॉर्मेशन हो सकता है। जैसे कि आपके, आप एक मैदान में खड़े हैं और वहाँ पर आपको क्रिकेट, बैट, बॉल, टोपी, अंपायर दिख जाए, अगर ये सारी चीज़ें दिख गई, ये क्या है, डेटा है। लेकिन आप जब इनको एक सही तरीके से जोड़ के देखेंगे कि क्रिकेट, बॉल, ये सारी चीज़ें हैं, इसका मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, क्रिकेट का मैच हो रहा है। तो ये आपने क्या किया, उसको इन्फॉर्मेशन में बना दिया। ये डेटा से बदल गया क्या, पहले ये सारे क्रिकेट, बैट, बॉल क्या था आपका, ये सारा आपका डेटा था। आपने इस डेटा से इन्फॉर्मेशन बनाया और इस इन्फॉर्मेशन को जब आप सही संदर्भ में यूज़ करते हैं तो आपका नॉलेज बनता है। आप अब अगली बार जब भी आप क्रिकेट, बैट, अंपायर और ऐसा वातावरण देखेंगे, आप समझ जाएंगे कि ये क्या होता है, मैच होता है। तो आपका नॉलेज क्या बन गया कि इन सारी चीज़ों का होने का मतलब होता है क्या, क्रिकेट का मैच। तो ये सारी चीज़ें इस तरह से काम करती हैं। डेटा, डेटा से इन्फॉर्मेशन बनता है और इन्फॉर्मेशन से आपका ज्ञान बढ़ता है। अगला प्रश्न देखते हैं, What is relation between language and identity, भाषा और ज्ञान के बीच क्या संबंध है? जी हाँ दोस्तों, ज्ञान और भाषा के बीच में बहुत घनिष्ठ संबंध है। आप समझा सकते हैं कि अगर सही भाषा में चीज़ों को सिखाया जाए या उसी भाषा में सिखाया जाए जिसमें हम सीखना चाहते हैं तो जल्दी सीख सकते हैं। अपनी भाषा में ज्ञान को सीखने का अपना एक अलग मज़ा होता है, सहूलियत होती है और साथ ही साथ हम अपनी बातों को दूसरे वाले तक, दूसरे सामने वाले तक अच्छे से पहुंचा भी सकते हैं। तो भाषा एक प्रभावी माध्यम के रूप में काम करती है जो कि सीखने की प्रक्रिया में अभूतपूर्व कार्य करती है। अगला पॉइंट है, how does language relate to power, social standing, identity. भाषा, अब यहाँ पे देखते हैं भाषा का सत्ता की सामाजिक प्रतिष्ठा से क्या संबंध है। सामाजिक प्रतिष्ठा से वही देखिए लैंग्वेज जो है पावर, अब आप समझ सकते हैं कि भाषा का मतलब आप समझ सकते हैं कई जगह ऐसा होता है कि किसी एक विशेष भाषा को बोलने वाले लोग होते हैं, उनका वहाँ पे वर्चस्व होता है। कई जगह ऐसे लोग होते हैं जो उस भाषा को नहीं बोलते। जैसे अगर आप या हम किसी विशेष में चले जाएं, किसी ऐसे देश में चले जाएं जहाँ की भाषा हम नहीं जानते, तो हम वहाँ माइनॉरिटीज़ में हो जाएंगे लैंग्वेज के बेसिस पे, और फिर हमारे वहाँ पे सत्ता में पकड़ भी नहीं होगी। तो भाषा का इस तरह से आप जो है पावर के साथ संबंध समझ सकते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, what is identity in language, identity in language, culture and identity. भाषा, संस्कृति और पहचान में क्या पहचान है, मतलब आ, क्या महत्व है। यहाँ पे थोड़ा गलत हो गया दोस्तों, आइडेंटिटी नहीं, तो what role language play in cultural and identity यहाँ पे होना चाहिए। भाषा का क्या महत्व है आपकी संस्कृति और पहचान बनाने में। अगला प्रश्न देख लेते हैं, what are the four functions of language. भाषा के चार कार्य क्या है। अब देखिए चार कार्य क्या है भाई, अपने मैसेज को दूसरे तक पहुंचाना, चीज़ों को सीखने में मदद करना, साथ ही साथ भाषा के माध्यम से हम अपने विचारों को लिख सकते हैं, व्यक्त कर सकते हैं, दूसरे तक पहुंचा सकते हैं। भाषा के माध्यम से चीज़ें जो है आपकी समझ में आ जाती हैं और साथ ही साथ में भाषा हमको मदद करता है उन सारी चीज़ों को स्टोर करने में भी जो इन्फॉर्मेशन हम ग्रहण कर रहे हैं। तो आप बहुत सारे उपयोग हैं, लिख सकते हैं इस पर। अगला प्रश्न देख लेते हैं, what is the connection between knowledge, curriculum, text book and learner. यानी कि ज्ञान, पाठ्यक्रम, पाठ्यपुस्तकों और शिक्षार्थी के बीच क्या संबंध है, इस प्रश्न को लिखना है। ये थोड़ा लेंदी वाला क्वेश्चन हो गया, लेकिन आपको दो नंबर में ऐसे प्रश्न नहीं मिलेंगे, ये आपके आठ नंबर के प्रश्नों के जैसे हैं, तो फिर भी मैंने यहाँ पे लिख दिया है आपको। चलो अगले प्रश्न में चलते हैं, प्रश्न संख्या उन्नीस, what is the connection between knowledge and learner. ज्ञान और शिक्षार्थी के बीच क्या संबंध है। प्रश्न संख्या बीस है, twenty, what is the relationship between curriculum, syllabus and text book. पाठ्यक्रम, पाठ्य पाठ्यचर्या, पाठ्यक्रम और पाठ्य पुस्तक के बीच क्या, ये भी आपका जो है आठ नंबर के प्रश्नों में आने वाला प्रश्न है दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा इसको। What is the importance of text book in curriculum, पाठ्य पाठ्यचर्या में पाठ्य पुस्तक की क्या महत्व। ये अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको सारांश में भी लिख सकते हैं, दो नंबर के प्रश्न में भी लिख सकते हैं, और यहाँ से आप पंद्रह नंबर के प्रश्न भी देख सकते हैं और आठ नंबर के प्रश्न भी आपको आ सकते हैं। तो इसको आप अपने नॉलेज के हिसाब से लिखिए, साथ साथ किताबों में या जहाँ से भी आप पढ़ते हैं वहाँ पे उसको देखिए और इस प्रश्न को तैयार कर लीजिए। ये वैसे प्रश्न है जो कि जरूर आते हैं आपके। अगला प्रश्न देखते हैं, What are the alternative framework of children thinking, बच्चों की सोच के वैकल्पिक ढांचे क्या है। देखिए दोस्तों, ये बड़ा ही रोचक प्रश्न होता है कि बच्चों के वैकल्पिक ढांचे क्या होते हैं सोच के। वैकल्पिक ढांचे का मतलब ये होता है कि दोस्तों हम हर एक व्यक्ति दुनिया को अपनी नज़र से देखता है। बच्चे भी जैसे बड़े होते जाते हैं वो भी हर चीज़ों को अपनी दृष्टि से देखते हैं। हम आपको एक उदाहरण देता हूँ, जैसे कि जब हम छोटे होते हैं, अगर आ, हवा के बारे में बात करते हैं तो हम समझते हैं कि हवा है ही नहीं, क्योंकि हवा तो दिखती नहीं है। तो ये बच्चों का वैकल्पिक ढांचा है। इस तरह की चीज़ें हम सोचते हैं कि ताकत मतलब जो जितना बड़ा है उसके अंदर उतनी ऊर्जा होगी। अगर एनर्जी की बात करें तो हम ये समझते हैं कि जितना बड़ा आकार है उतनी ज़्यादा ऊर्जा होगी, जो कि ये हर बार सही नहीं होता। एक परमाणु के अंदर भी इतना दम होता है, इतनी ऊर्जा होती है कि वो विस्फोट कर सकता है, लेकिन ये चीज़ें हम जानते हैं। तो बच्चे जब हम होते हैं तो हमारी कुछ अपनी अलग सी अवधारणाएं होती हैं विपरीत उसके जो हमें बताया जा रहा है। उदाहरण के लिए जब एक शिक्षक आपको बताता है कि कोयले से आपकी बिजली बनाई जा सकती है, तो एक छोटा बच्चा सोचता है कि कोयले से बिजली बनाई जा सकती है। जैसे मैंने भी बचपन में किया कि कोयले में ले जाकर तार घुसड़ दिया और कोयले को जलाना शुरू कर दिया, तो <laughs> हुआ क्या कि तार तो जल गया, हाथ भी जल गया, लेकिन बिजली नहीं बनी। तो ऐसा भी हो सकता है कि अल्टरनेटिव फ्रेमवर्क आपकी इस तरह की होती है। तो इस तरह की जो चीज़ें होती है ना बच्चों में, वैकल्पिक ढांचा, मतलब जो सामान्य रूप से बताई जा रही है उसके अलावा हमारा अपना कुछ एक अलग सा सोच होता है, वो होता है वैकल्पिक ढांचा। ये बच्चों में प्रायः पाया जाता है, जिसको कि शिक्षा के माध्यम से धीरे धीरे सही किया जा सकता है। यानी कि जो गलत धारणा है, मिसकॉन्सेप्शन है, वो होते हैं वैकल्पिक यानी कि अल्टरनेटिव फ्रेमवर्क्स, तो उनको शिक्षा के माध्यम से सही किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, how do you plan to eradicate student misconception, विद्यार्थियों की भ्रांतियों को दूर करने के लिए आप क्या योजना बनाएंगे। जैसा कि ऊपर वाला मैंने बताया था कि भाई आप सही तरीके से सही तथ्यों के माध्यम से बच्चों को वो चीज़ें दूर कर सकते हैं। उदाहरण के लिए अगर बच्चा मानता है, बच्चे का वैकल्पिक ढांचा ये है कि हवा नहीं होती, हवा विद्यमान है, हवा तो देख नहीं पाते, बच्चे ये सोचते हैं कि जो चीज़ें दिखती नहीं है वो तो है नहीं। आपको क्या करना है दोस्तों, बच्चे को हवा होने का महसूस कराने के लिए आपको क्या करना है, गुब्बारे को भर के दिखाना है कि आप तो कह रहे थे हवा नहीं है, तो अब बताओ इस गुब्बारे के अंदर क्या है, तो बच्चा बोलेगा कि इसके अंदर हवा है, क्योंकि आपने उस गुब्बारे को भर के दिखाया। फिर उस हवा को आप बच्चे के हाथों पर छोड़िए, उनके बालों पर छोड़ के महसूस कराइए, तो बच्चा महसूस करेगा कि हवा होती है। इस तरह से आप सही तरीके से अगर बच्चों को सही उदाहरण देंगे तो जो मिसकॉन्सेप्शन थी वो आप धीरे धीरे दूर कर सकते हैं। साथ ही साथ शिक्षा के माध्यम से बच्चों के अंदर बहुत सारी जो मिसकॉन्सेप्शन होती है वो दूर होती चली जाती है। उम्र के साथ भी, भी ये मिसकॉन्सेप्शन दूर होती है। चलिए एक और देखते हैं प्रश्न, बहुत ही अच्छा है। What is an alternative framework, ये आपके दो नंबर के प्रश्न में आ सकता है सीधे सीधे, आप लिखते हैं एक वैकल्पिक ढांचा क्या है, तो लिख दीजिएगा, बता दिया मैंने आपको। What are child and adult misconception, मैंने बता दिया आपको चाइल्ड और एडल्ट का मिसकॉन्सेप्शन क्या है। चाइल्ड का तो ये होता है कि जो चीज़ें वो देख नहीं पाता या जो चीज़ें वो जैसा समझता है उसी को सही मान लेता है, और जो कि वास्तव में ऐसा होता नहीं। एडल्ट का मिसकॉन्सेप्शन ये होता है कि उनको लगता है कि ये चीज़ें अगर मैंने बच्चे को बता दी, बच्चे ने भी वैसे ही समझ लिया होगा। उदाहरण के लिए एक शिक्षक के रूप में जब हम पहली पहली बार दो और दो चार बताते हैं और दो और दो जोड़कर चार बता देते हैं, तो हमको लगता है कि बच्चा भी समझ गया होगा। ये हमारा मिसकॉन्सेप्शन होता है। हमें ये समझना चाहिए कि बच्चे का अपना खुद का एक वैकल्पिक ढांचा क्या है, दो और दो के बारे में वो क्या समझता है, दो और दो को कहीं वो बाईस तो नहीं समझता। तो इस तरह से हमको सोचना पड़ेगा। तो शिक्षकों के भी कई सारे मिसकॉन्सेप्शन होते हैं, बड़ों के भी मिसकॉन्सेप्शन होते हैं और बच्चों के भी होते हैं। तो इन दोनों के बीच में जो टकराव होता है उसकी वजह से कई बार हमको लाभ की जगह हानि होती है। तो इन चीज़ों को एक मनोवैज्ञानिक रूप से शिक्षकों को, बड़ों को समझना चाहिए ताकि बच्चों को सही तरीके से सिखाया जा सके और उनके अंदर जो मिसकॉन्सेप्शन है उसको दूर किया जा सके। चलिए अगला पॉइंट ले लेते हैं। What is situated cognition theory, स्थिति अनुभूति सिद्धांत क्या है? प्रश्न संख्या सत्ताईस है, what is an example of situated cognition. तो भाई स्थिति स्थित संज्ञान का उदाहरण भी आपको लिखना है। तो आप इन क्वेश्चन को कर लें, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन मैंने ढूंढ के लाया हूं मैं आपके लिए, बहुत मेहनत की है मैंने इसके लिए। आ, अगला प्रश्न देखते हैं, what is situated cognition, describe various benefits of situated cognition for student. स्थित संज्ञान क्या है और छात्रों के लिए स्थित अनुभूति के विभिन्न लाभों का वर्णन करें। देखिए अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल लिखें। ये आपका आठ नंबर का प्रश्न बन सकता है, आपका शॉर्ट आंसर टाइप और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन पे आ सकता है, तो इसको कर ले तैयार। Who developed situated cognition theory, ये आपके आठ नंबर के प्रश्नों के लिए महत्वपूर्ण है और दो नंबर के प्रश्नों में आए तो आप सीधे बस यहाँ पे नाम मात्र लिखें, आपको ज्यादा नहीं लिखने की जरूरत है। प्रश्न संख्या तीस है, what are pedagogical method, यानी कि शैक्षणिक तरीके क्या हैं। शैक्षणिक तरीके लिखना है भाई यहाँ पे, तो आप दो नंबर में आए तो आप सिर्फ नाम लिख दें, आठ नंबर में आए तो थोड़ा विस्तार पूर्वक उसको लिखें कि शैक्षणिक मेथड्स क्या क्या हो सकते हैं। Formal, informal, school method, open distance, ये बहुत सारे तरीका है आपका, वो सारा आप लिख सकते हैं। पढ़ाकर, बताकर, फील्ड ट्रिप पे ले जाकर, मतलब आप समझ रहे हैं कि क्वेश्चन को किस तरह से डिजाइन करना है आपको। अगला प्रश्न है, what are the types of concept formation, यानी कि अवधारणा निर्माण के प्रकार क्या हैं। मतलब हम लोग जो कॉन्सेप्ट बनाते हैं ना वो कैसे बनते हैं, किन परिस्थितियों से होकर हम गुजरते हैं तो हमारा कॉन्सेप्ट बनता है। हम कैसे समझते हैं कि वायु है, हम कैसे समझते हैं कि एयर एग्जिस्ट करता है, इसके लिए हम बहुत सारे प्रयोग करते हैं, बहुत सारी चीज़ों को देखते हैं, समझते हैं। तो कॉन्सेप्ट किसी बारे में जब हम बनाते हैं तो वो क्या प्रक्रिया होती है, किन चरणों से होकर गुजरते हैं, वो आपको यहाँ पे दो नंबर में आए तो स्टेप्स लिखने हैं। अगर आपके बड़े प्रश्न आए, लॉन्ग या very long answer type question आए आपको, यानी कि पाँच सौ शब्दों के, तो आप वहाँ पे थोड़ा विस्तारपूर्वक हर एक पॉइंट को एक्सप्लेन करके लिखना। अगला प्रश्न देख लेते हैं, What is the concept teaching method? Concept teaching method क्या है? कॉन्सेप्ट टीचिंग मेथड ये होता है कि हम किसी एक कॉन्सेप्ट को लेकर उसके ऊपर सारे तथ्य प्रस्तुत करते हैं और उससे संबंधित उदाहरण और जहाँ तक संभव हो प्रैक्टिकल चीज़ें दिखाकर बच्चों को उसके बारे में समझाने का प्रयास करते हैं। मतलब हम उसके अलावा कोई दूसरी चीज़ों के बारे में बात नहीं करते। हमारा जो पूरा शिक्षण प्रक्रिया होता है वो एक मेन कॉन्सेप्ट के ऊपर आधारित होता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, What is inquiry based learning? एक पूछताछ आधारित लर्निंग परियोजना क्या है? अब देखिए इसमें पूछताछ मत समझिएगा, इसको इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग का मतलब होता है एक ऐसी लर्निंग की प्रक्रिया, एक ऐसी सीखने की प्रक्रिया जिसमें हम चीज़ों के बारे में बिल्कुल गहराई से समझने का प्रयास करते हैं। अगर मान के चले, मैं एक उदाहरण आपको जैसे कि अभी वायु का ही ले रहा था, जब बच्चा छोटा होता है इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग अगर तरीका अपनाएगा तो वो देखने का प्रयास करे, हर एक तरीके से ये जानने का प्रयास करेगा कि आखिर हवा है तो कैसे हम पता कर सकते हैं। वो गुब्बारे के माध्यम से पता करेगा, वो एक दूसरे के मुंह पर फूंक के पता करेगा, हवा में जहाज को उड़ा कर पता करेगा, तो पानी का जो जहाज होता है, सॉरी माफ करिए, जो कागज के जहाज होते हैं, इन अलग अलग तरीकों से इंक्वायरी करेगा, मतलब उसके बारे में वो जांच करेगा और तब जाकर उन सारी चीज़ों के बारे में उसको ज्ञान आएगा। तो ये जो तरीके से जो हम लोग ज्ञान अर्जित करते हैं इसको बोलते हैं इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग। अगला प्रश्न ले लेते हैं, What is an example of inquiry based learning? तो जैसा मैंने आपको बता दिया, ऐसा कुछ भी आप उदाहरण ले सकते हैं, आप बता सकते हैं कि भाई जैसे कि बोलते हैं ना पौधों में जान होती है कि नहीं होती है, या फिर पौधे सांस लेते हैं कि नहीं लेते हैं, तो इस तरह के कुछ भी चीज़ हो। कार्बन डाइऑक्साइड आपका हानिकारक होता है, क्या कार्बन डाइऑक्साइड जो है आपका चूने का रंग बदल देता है, यानी उसको जो है एकदम दूधिया रंग में बदल दे, इस तरह की चीज़ें आप करके दिखाएं, ये होती है इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग। चलिए अगला प्रश्न ले लेते हैं, What is an example of project based learning? परियोजना आधारित शिक्षा का एक उदाहरण दी। तो आप एक उदाहरण ले लीजिए प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग, वही बच्चों को आपने कुछ काम दे दिया कि चलो भाई आज आप हम लोग पौधों के बारे में सीखेंगे, प्रोजेक्ट बेस्ड कि अलग अलग कौन से अलग अलग प्रकार के पौधे होते हैं। कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनमें फल आता है, कुछ पौधे जिनमें फूल आता है, कुछ ऐसे पौधे जिनमें फल फूल कुछ भी नहीं आता। तो बच्चों को आपने अलग अलग समूह में बना दिया और जब बच्चे इस तरह से लर्निंग करते हैं ना, वैसे बच्चों बच्चों को अलग अलग समूह में बांटकर जब बच्चे इस तरह से लर्निंग करते ही होता है प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग, यानी कि एक निश्चित उद्देश्य के पीछे लगकर हम उसके ऊपर जब काम करते हैं, सीखने का प्रयास करते हैं, ये आपका उद्देश्य बेस्ड लर्निंग होता है। अच्छे से आप किताबों के माध्यम से पढ़ लें इसको। अगला प्रश्न है, how is ICT ICT is useful for capacity development of teacher and student. देखिए ये आपका आठ नंबर के प्रश्नों में आएगा। शिक्षक और छात्रों के विकास के क्षमता के विकास के लिए आईसीटी कैसे उपयोगी है। आप दो नंबर में भी लिख सकते हैं, दो चार पाँच पॉइंट। अगर दो नंबर में आए चार पॉइंट लिख दीजिएगा, लेकिन अगर आठ नंबर में आए तो आपको एक्सप्लेन करके लिखना पड़ेगा कि भाई किस तरह से शिक्षकों को बताने में मदद करता है, अपनी चीज़ों को अच्छे से प्रस्तुत करने में मदद करता है, और छात्रों को किस तरह से अलग अलग आईसीटी के जो साधन है, इंटरनेट, यूट्यूब, फोटोज, एनिमेशन, इनके माध्यम से चीज़ों को समझने में मदद करता है। ऑडियो विजुअल की मदद से हम अच्छे से समझ पाते हैं। तो इस तरह से थोड़ा एक्सप्लेन करके आपको लिखना है।
अगला प्रश्न है, what is ICT capacity building? ICT क्षमता निर्माण क्या है? आईसीटी क्षमता निर्माण का मतलब होता है कि जो आईसीटी के संसाधन हैं उनको मतलब, अ, उपलब्ध कराना। आप यहाँ पे बस इतना समझिए कि अगर आपके स्कूल में नहीं है तो आपके स्कूल में जो आईसीटी कैपेसिटी बिल्डिंग का मतलब होगा कि आपकी क्लास को एक वर्चुअल क्लासरूम में बदलने में आईसीटी से युक्त करने के लिए जो संसाधन लगते हैं ना, ये जो प्रक्रिया होती है, चाहे वो टीचरों को आपको आईसीटी के उपयोग के लिए शिक्षण देना हो, आईसीटी के नए-नए, अ, जो डिवाइस लगाने हैं, टे-, आपके प्रोजेक्टर लगाना हो, टेलीकॉन्फ्रेंसिंग के लिए इंटरनेट का कनेक्शन लेना हो, इंटरनेट की सुविधा, ये जो सारी चीज़ें जो होती है ना, इनको उपलब्ध कराना, इनको, अ, लाना, सिस्टम में लाना, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, आपकी कैपेसिटी बिल्डिंग होती है। इसके अंदर आपके मानव संसाधन का विकास भी होता है और साथ ही साथ प्रौद्योगिकी का जो इस्तेमाल करना शुरू करना, उसका प्रशिक्षण, उसको, अ, अ, जहाँ जरूरत है वहाँ पर लेकर आना, ये सारी चीज़ें कैपेसिटी बिल्डिंग के अंदर आती है। अगला प्रश्न है, what are the three main uses of ICT? ICT के तीन प्रमुख या मुख्य उपयोग क्या हैं? तो आप बता सकते हैं भाई, शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में और आपके हेल्थ के क्षेत्र में तो होता ही है। आप जितने क्षेत्र मतलब बैंकिंग सर्विस सेक्टर में सब जगह यूज होता है, तो आप बता सकते हैं। व्हाट आर, अगला प्रश्न ले लेंगे, what are ICT based teaching learning approaches and used in school? तो भाई ICT based teaching learning approaches जो स्कूल में होते हैं उनके बारे में आपको लिखना है। यहाँ अगर दो नंबर में आए तो सिर्फ नाम लिखना है कि भाई प्रोजेक्टर की मदद से, वेब की मदद से, live classes, interactive classes, virtual classroom, ये सारे अलग-अलग तरीके हैं, अप्रोचेस हैं जिसकी मदद से पढ़ते हैं। लैब में हम लोग, अ, बच्चों को, अ, वीडियोस के माध्यम से जो लैब में प्रक्रिया हो रही है, केमिकल रिएक्शन हो, उनको बारे में बता सकते हैं, अ, वीडियो दिखा के समझा सकते हैं, कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल कि भाई कैसे हो रहे हैं। तो ये टीचिंग के, अ, क्षेत्र में इस तरह से कुछ उदाहरण हैं आपके। अगला प्रश्न ले लेते हैं, प्रश्न संख्या इकतालीस, how ICT can be use for teacher professional. शिक्षकों के, अ, व्यावसायिक जो आपका विकास होता है, यानी कि शिक्षक के व्यावसायिक विकास के लिए आईसीटी का उपयोग कैसे किया जा सकता है। भाई शिक्षकों के प्रशिक्षण दी जा सकती है, शिक्षकों को आईसीटी जैसे संसाधनों का किस तरह से उपयोग करके अपनी शिक्षा को और ज़्यादा उपयोगी बनाया जा सकता है वो सिखाया जा सकता है। साथ ही साथ आईसीटी जैसे माध्यम की, अ, मतलब आईसीटी के उपयोग से शिक्षक भी अपनी जो नॉलेज है उसको बढ़ा सकते हैं। शिक्षक जो चीज़ें पढ़ा रहे हैं उसको और बेहतर तरीके से अन्य माध्यमों से सीख सकते हैं, यूट्यूब, इंटरनेट, वेब से सीख कर अपनी नॉलेज को और बढ़ा सकते हैं और प्रभावी तरीके सीख सकते हैं। तो इस तरह से वो होता है। साथ ही साथ रेगुलर ट्रेनिंग, अच्छे अच्छे शिक्षकों से, जानकारों से लगातार बात करके, शिक्षा लेकर, ट्रेनिंग लेकर भी हम अपने काम को और अच्छा कर सकते हैं। बहुत सारे पॉइंट्स हैं, आप उसको लिख सकते हैं। प्रश्न संख्या बयालीस है, what are ICT based teaching learning approaches used in school. ये प्रश्न रिपीट हो गया है दोस्तों, तो अगला प्रश्न में चलते हैं। What are best practices of ICT integration in teaching and learning. तो बेस्ट प्रैक्टिसेस क्या होती हैं भाई, स्कूल में एक छोटे स्तर से कंप्यूटर होना चाहिए, प्रोजेक्टर होना चाहिए, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे लिखनी है कि इंटरनेट अच्छे होना चाहिए, वो सारी चीज़ आपको यहाँ पे सही से लिखना है, आप लिख सकते हैं यहाँ पे।
अगला प्रश्न है, what are the approaches to teacher development, शिक्षक विकास के लिए क्या तरीके हैं, शिक्षक विकास के लिए क्या तरीके हो सकते हैं भाई आप सोचिए और यहाँ पे लिख दीजिए भाई अच्छा पैसा मिलना चाहिए, उनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए, उनका बीच बीच में फीडबैक लेना चाहिए, ज़रूरत पड़ने पर उनको विषयों के ऊपर अधिक जनरल उनकी ट्रेनिंग, उनको अच्छे अच्छे पढ़ने के लिए पाठ्य पुस्तकें उपलब्ध कराई जानी चाहिए, शिक्षकों को भी अपने स्तर पर काम करने, ये बहुत सारे काम हैं। प्रश्न संख्या 45 है, how do you create a safe learning environment, एक आप एक सुरक्षित सीखने का माहौल कैसे बना सकते हैं, बिना किसी भेदभाव के, बिना किसी डर के माहौल को आप जो है शिक्षा की प्रक्रिया को संचालित कर सकते हैं। उसके लिए आप बहुत सारे काम हैं जो आप कर सकते हैं, वो आप यहाँ पे लिखें। How does a non threatening atmosphere affect learning, देखिए आप वही बात बोला कि अगर एक सुरक्षित माहौल आप क्लासरूम में बनाते हैं तो पढ़ने की प्रक्रिया को सुगम बनाता है, वो आपको लिखना है। कैसे बनाता है, बच्चे खुलकर पूछते हैं, आप खुलकर बच्चों से बात कर पाते हैं, बच्चे आप पर भरोसा करते हैं, आपको अपने दोस्त की तरह अपने पिता के समान समझते हैं या अपने दोस्त अपनी माता के समान, अपनी बड़ी बहन के समान समझते हैं, और फिर आपको वो जो है खुलकर चीज़ें बताते हैं। तो आप बच्चों के साथ ज़्यादा संपर्क में रहते हैं, बच्चों को अच्छा समझ पाते हैं, तो आपकी शिक्षण की प्रक्रिया भी प्रभावित होती है। आपको पता चलता है कि आपका वो कौन सा तरीका सबसे प्रभावी है जो बच्चों को अच्छे से फ़ायदा पहुंचा रहा है। तो इस तरह से आप काम कर सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न ले लेते हैं। What are five factors, what five factor make an educational environment welcoming, कौन से पांच कारक शैक्षिक वातावरण को स्वागत योग्य बनाते हैं, मतलब पढ़ने योग्य बनाते हैं, जहाँ पे बच्चे खुलकर पढ़ सकते हैं, जो ऐसे हमने ऊपर बात की। What do you understand by non threatening classroom environment, अभी रिपीटेड क्वेश्चन है, आठ नंबर में भी आ सकता है। What are the principle of language across the curriculum, भाई आपको बताना है कि पाठ्यक्रम में भाषा के क्या सिद्धांत है, पाठ्यक्रम में भाषा के सिद्धांत क्या है, यानी कि अब किसी भाषा को अगर आपको पाठ्यक्रम में शामिल करना तो उसके पीछे आ, मतलब हमें क्या किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि जो भाषा सही से पाठ्यक्रम में शामिल की जा सके और जिस उद्देश्य से शामिल किया जा रहा है उसका पूरा लाभ भी मिल पाए। प्रश्न संख्या पचास है, how is language related to curriculum, भाषा का पाठ्यचर्या से क्या संबंध है। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पर हम लोगों ने अपने पूरे पचास और महत्वपूर्ण प्रश्न कर लिए। उम्मीद करता हूँ अगर आप इतने भी प्रश्नों को कर लेते हैं दोस्तों, आपको इन प्रश्न, अब मैं सिर्फ आपसे ये कह रहा हूँ, आप इतने प्रश्न कर लें, आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो इतने प्रश्न कर लें और उम्मीद करता हूँ कि इन प्रश्नों के उत्तर भी मैं आपको बहुत ही जल्दी प्रोवाइड करवा पाऊंगा, तो इनके उत्तर भी आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ।